हेलो दोस्तों, ये चैप्टर नंबर टू है, इसकी वीडियो मैंने पहले भी बनाई है। I M W syllabus पढ़ रहे हैं हम, जो फोर्थ एंड सिक्स सेम में आने वाला है। तो जो आज का टॉपिक है वो हमारा है insulation and transmission and distribution line. ठीक है, अब देखिए इंसुलेशन, Transmission and Distribution, ये आपने पहले भी सुना होगा। Transmission का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को ट्रांसमिट करना, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है बांटना, लाइन का मतलब होता है किसी लाइन द्वारा। ओके, तो आज पहले Transmission के बारे में पढ़ लेते हैं। Transmission क्या होता है हम पढ़ने के बाद समझेंगे भी इसे। To move the electricity from power generating facility to local area. देखिए जहाँ से जनरेटिंग हो रहा है, यानी एनर्जी कहीं और जनरेट हो रहा है। अब एक पर्टिकुलर एरिया से मान लीजिए कि हमारा एनर्जी जनरेट हो रहा है शिमला में और हमारी रिक्वायरमेंट है दिल्ली में, तो शिमला से दिल्ली आने के लिए Transmission का यूज किया जाए, क्योंकि एनर्जी यहाँ लिखा है वही है, टू मूव आवर इलेक्ट्रिसिटी, हमारी इलेक्ट्रिसिटी को मूव किया जाता है from power generating facility, power generating facility से। अब ये नहीं ना कि हमने एक वायर ज़मीन पर लिटा दिया और ज़मीन पर लिटा के हमने वहाँ तक इलेक्ट्रिसिटी पहुँचा दिया, ऐसा पॉसिबल नहीं, क्योंकि इसमें हाई करंट फॉलो करता है। इसलिए हमें इसे क्या है, एक सिस्टम के थ्रू, एक जनरेटिंग फैसिलिटी के थ्रू इसे क्या करना पड़ता है, लोकल एरिया में लाना पड़ता है। लोकल एरिया क्या है, जैसे लोकल एरिया जहाँ पे नॉर्मली उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। E N M A X power corporation relying on a system of high voltage power line. अब देखिए अक्रॉस अल्बर्टा। अब देखिए मैंने क्या कहा था कि हम नॉर्मली ज़मीन के ऊपर लिटा के तो वायर को ला नहीं सकते, क्योंकि इसके अंदर high current high voltage flow कर रहा होता है। तो इसे क्या है, ये एक तरीके की कंपनी है जिसने क्या करना है कि हाई वोल्टेज को लाइन को अक्रॉस करता है अल्बर्टा, मतलब किसी तरीके से उसे क्या करता है, एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर एरिया से दूसरे पर्टिकुलर एरिया तक पहुंचाने का काम करता है। Including our over two nine nine kilometre network. अभी देखिए बता रखा कि two nine nine kilo network के विद इन द सिटी, एक सिटी के अंदर इसने इतने, इतना लंबा वायर है उसे क्या किया है, ट्रांसमिट किया है, यानी बहुत लंबे की बात हो गई है। दस Transmission line enter the sub station, उसके अंदर क्या क्या आता है, सब स्टेशन आता है, क्योंकि अगर वो ट्रांसमिट होगा तो कहीं ना तो कहीं जाके कनेक्ट होगा, जहाँ कनेक्ट होगा उसे सब स्टेशन कहते हैं। Where is the transformer, transmit sub station में क्या होता है, ट्रांसफार्मर होता है, वोल्टेज रिड्यूस वोल्टेज, क्योंकि अगर हमारे पास हाई वोल्टेज आ रहा है तो ये तो है नहीं कि हम हाई वोल्टेज को आगे डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, उसे क्या करना पड़ेगा, स्टेप डाउन करना पड़ेगा। इसलिए क्या है, रिड्यूस वोल्टेज, रिड्यूस वोल्टेज का मतलब क्या है कि जो हमारे पास ट्रांसफार्मर लगा है वो स्टेप डाउन का ट्रांसफार्मर लगा है। To be a level that can be safety deliver to consumer, क्योंकि हम इतना ज़्यादा हाई वोल्टेज तो प्रोवाइड कर नहीं सकते कंज्यूमर को, कस्टमर को, तो क्या करेंगे हम वोल्टेज को स्टेप डाउन करेंगे। एक बात याद रखिएगा, मैक्सिमम जगह Transmission में स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है, लेकिन कई कई जगह स्टेप डाउन भी यूज किया जाता है, और डिस्ट्रीब्यूशन में हमेशा स्टेप डाउन ही ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन में हमेशा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है। मैक्सिमम रेयरर कंडीशन होती होगी, लेकिन मैक्सिमम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज किया जाता है, और Transmission में स्टेप अप स्टेप डाउन दोनों यूज किया जाता है।
आप देख सकते हो ये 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 आप ये आप देख रहे हो कि Transmission किया जा रहा है क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे लंबे लंबे टावर यूज किए जा रहे हैं क्योंकि हाई वोल्टेज यहाँ पे फ्लो किया जा रहा है कंडक्टर के अंदर, ठीक है। उसके बाद आता है डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है बांटना। मान लीजिए कि आप, आपका, हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही थी वो शिमला में हो रही थी और आपको डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ करना है, दिल्ली में करना है। तो जब आपकी इलेक्ट्रिसिटी आ गई Transmission की लाइन से दिल्ली तक आ गई, ठीक है, अब दिल्ली तक आ गई, ये तो है नहीं कि आपने जब आपकी जो Transmission लाइन आई वो हाई वोल्टेज होगी उसके अंदर। अब ये तो है नहीं कि आप नॉर्मली उसे कस्टमर को प्रोवाइड कर दोगे, कंज्यूमर को, ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उसमें हाई वोल्टेज प्रोवाइड हो रहा है, तो उसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या है, उसे बांटोगे, अलग अलग डिवीजन करोगे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए कुछ कुछ जगह ऐसी होती है जहाँ इलेक्ट्रिसिटी कट कट कभी नहीं होती, जैसे हॉस्पिटल हो गया, आ, मतलब मेडिकल्स, कई जगह ऐसी है जैसे जहाँ इलेक्ट्रिसिटी कभी कट नहीं कर सकते, उनकी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो आप अलग अलग लाइन डालोगे उनके लिए, अलग अलग सेफ्टी लाइन डालोगे, तो ऐसे ही इसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे। इंपॉर्टेंट भी है तो इन्हें थोड़ा पढ़ लेते हैं। In KLG one of electricity of delive from more than forty sub station low voltage power line. देखिए ये क्या करता है, हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने का काम करता है। Transport electricity over short distance, और ये क्या है मतलब कम, मतलब शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब था कि कम जगह, जैसे मान लीजिए आपको 10 किलोमीटर तक ही या किसी पर्टिकुलर एरिया तक ये मैं ये क्या कर सकता है, डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। उसके बाद आपको दूसरा ट्रांसफार्मर लगाने की जरूरत पड़ेगी। ये नहीं कि आपने एक ट्रांसफार्मर, एक डिस्ट्रीब्यूशन मतलब एक ट्रांसफार्मर लगा के आपने लाखों घरों को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर दिया, ऐसा पॉसिबल नहीं है। The power to be local home in the business, और इसे घरों के लिए यूज किया जाता है और बिजनेस के पर्पज से यूज किया जाता है, यानी इंडस्ट्रियल जहाँ जहाँ फैक्ट्री है वहाँ पे भी डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन का यूज किया जाता है। To accomplish this E N M X power corporation use three point three zero kilometre distribution line in Katralji and surrounding areas. Company का अपने नाम बताया, उसने कहा कि उसने 8301 किलोमीटर डिस्ट्रीब्यूशन लाइन बैठाया है, क्योंकि ये पूरा एक सिस्टम होता है, एक मैप देखा आपने, मैप उस तरीके का होता है, इतना फैला होता है ना कि क्योंकि कंज्यूमर के घर तक इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना होता है तो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन बहुत ही लंबा जाता है, ठीक है, वो मतलब फैल जाता है। देखिए लंबा तो जाता है Transmission लाइन, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन लाइन फैल जाता है, ओके। उसके बाद यही लिख रखा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था इसमें। डिस्ट्रीब्यूशन क्या करता है, बांटने का काम करता है। Transmission क्या करता है, एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को ट्रांसमिट करने का काम करता है। देखिए जब हमारे पास हाई वोल्टेज की वायर आ रही होती है, ठीक है, देखिए ये हाई वोल्टेज की वायर आ रही है, हाई वोल्टेज की वायर आके यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे स्विच लगे होते हैं, सॉकेट लगे होते हैं और सर्किट ब्रेकर होते हैं, उनके थ्रू क्या किया जाता है, उसे स्टेप डाउन किया जाता है, ठीक है, वो भी हम आगे पढ़ेंगे किसी और चैप्टर में।
उसके बाद आता है इंसुलेशन ऑफ अंडरग्राउंड केबल। देखिए दो तरीके की हमारी दो तरीके की हमारी Transmission & Distribution होती है। पहला क्या है अंडरग्राउंड, दूसरा क्या है ओवरहेड। अंडरग्राउंड का मतलब क्या होता है, जो ज़मीन के अंदर हो। अंडरग्राउंड का मतलब क्या होता है, जो ज़मीन के अंदर हो। और ओवरहेड का मतलब क्या होता है, जो हमारे सर के ऊपर हो। अगर आप इन दोनों वायरिंग को देखना चाहते हो तो दिल्ली, दिल्ली के लोकेशन में देखो, दिल्ली के लोकेशन में मैक्सिमम अंडरग्राउंड केबल यूज किया गया है, क्योंकि दिल्ली के लोकेशन में दिल्ली का आप मान लो कि राजधानी है, जिसके कारण वहाँ जगह भी नहीं है, तो वहाँ अंडरग्राउंड केबल यूज किया जाता है। और अगर आपको ओवरहेड Transmission लाइन देखनी है, overhead Distribution and Transmission line देखनी है, तो आप अपने घर के नियर में देख सकते हो, आपके घर के नियर में दोनों दिख जाएँगे, ठीक है। जहाँ अंडरग्राउंड होगा ना वहाँ बॉक्स लगी होंगी, मतलब हर पोल के पास एक बॉक्स लगी होगी और उसमें केबल आके कनेक्ट हुए होंगे, उसे अंडरग्राउंड कहते हैं। अंडरग्राउंड ज़मीन के नीचे होता है वायरिंग, तो उसी वायरिंग की हम बात करेंगे, ठीक है। तो पहले अंडरग्राउंड की बात कर लेते हैं। Direct laying of underground cable. अब देखिए जब अंडरग्राउंड केबल डाला जाता है तो उसमें कुछ कंडीशंस होते हैं। मैंने क्या कहा था कि अगर कोई भी हम काम करते हैं तो हम कुछ रूल्स को फॉलो करना होता है, बगैर रूल्स के हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें लिख रखा है a trench of about 1.5 metre deep and 45 centimetre width और इन डंक। देखिए अब कुछ रेंज होती है, ऐसा नहीं है कि हमने ऊपर में ही एक मीटर के ऊपर ही वायर को पास कर दिया, तो एक, एक पर्टिकुलर रेंज होती है, उसके हिसाब से ही हमें क्या करना पड़ता है, केबल को अंडरग्राउंड करना पड़ता है। केबल को एज पर वोल्टेज के हिसाब से भी हमें अंडरग्राउंड करने के, मतलब जैसे कि अगर हाई वोल्टेज फ्लो कर रहा है तो उसकी अलग रेंज होगी, लो वोल्टेज फ्लो कर रहा है तो उसकी अलग रेंज होगी, उसकी जो विड्थ होगी यानी जो उसकी गहराई होगी, ठीक है, डीप होगी, उनकी अलग अलग रेंज होती है, ठीक है। आगे पढ़ लेते हैं। Then the trench is covered with the 10 centimetre thin layer of the fine, fine sand. अब देखिए अपने देखिए केबल को डायरेक्टली पास नहीं करें, केबल को किसी कंड्यूट पाइप के थ्रू यानी किसी पाइप के थ्रू पास करोगे तो उस पाइप के ऊपर आपको सीमेंट डालना पड़ेगा, अलग-अलग तरीके के कंक्रीट डालने पड़ेंगे, क्योंकि उसके ऊपर मैकेनिकल फोर्स पड़े तो ब्रेक ना हो, ठीक है। तो वही बता रखा है, the cable is sealed over the sand bed. वही उन्होंने बताया कि हमें अलग-अलग तरीके की वो यूज करनी पड़ती है। Then the lead cable is against over. अब लेड केबल एक तरीके का केबल होता है, ठीक है, जैसे लेड एसिड होता है वैसे लेड केबल होता है, एक इंसुलेशन होता है, against cover with the layer and sand about the 10 centimetre thick, ठीक है। तो इसमें कहने का मतलब है अंडरग्राउंड केबल में जब हम किसी अंडरग्राउंड केबल को इंस्टॉल करते हैं तो हमें एक तो रेंज देखनी होती है, उसके ऊपर केबल की कौन सा केबल यूज किया गया है, क्या वो हाई इंसुलेटेड है या उसे अदर से इंसुलेशन की ज़रूरत है। अगर अदर से इंसुलेशन की ज़रूरत है तो आप उसके ऊपर ऊपर से इंसुलेशन चढ़ाओगे। और याद रखना कि अंडरग्राउंड केबल में कहीं से भी वायर कट ऑफ नहीं किया जाता। अगर आप कभी अंडरग्राउंड वायरिंग कर रहे हो या फ्यूचर में करने वाले हो तो अंडरग्राउंड केबल को कभी भी कट नहीं किया जाता बीच में से। अगर आप कट कर रहे हो तो आपको जो जोड़ोगे तो वो ग्राउंड के ऊपर ला के जोड़ सकते हो, ऐसे ही ग्राउंड के अंदर नहीं जोड़ सकते हो।
ओके, अब आगे आते हैं Transmission इंस्टॉलेशन ऑफ ट्रांसफार्मर। अब इंस्टॉलेशन ऑफ ट्रांसफार्मर पढ़ लेते हैं यहाँ पे। Provide proper cleanness for cable and avoid installing. जब आप किसी चीज़ को इंस्टॉल कर रहे होते हो तो वहाँ क्लीननेस, साफ सफाई होनी ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे रियल लाइफ में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Then near blade और coil follow minimum wire bending space. देखिए हमको क्या करना चाहिए कि पहली बात तो जहाँ पे हम काम कर रहे हैं वहाँ साफ़ सफाई होनी चाहिए, और हमें ये कोशिश करना चाहिए कि जो वायर जो केबल हो कम से कम हो, क्योंकि जितने ज़्यादा केबल होंगे ना हमें उतनी बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है फ्यूचर में। Clearness at terminal for conductor per N E C is required. Follow N M E M A standard for transformer sound control depending upon two K V A rating of a unit. अगर हम ट्रांस अगर हम ट्रांसफार्मर को इंस्टॉल कर रहे हैं तो हमें कई चीज़ों पे फोकस करना होता है। सबसे पहले क्लीननेस पे फोकस करना होता है और कुछ कंडीशंस होते हैं उनको फॉलो करना होता है। तो वही बता रखा है, हम आगे देखते हैं क्या दे रखा है आगे। देखिए यहाँ पे हमें पहली बात तो ये जो पोल्स है ये लकड़ी के यूज किए गए हैं, ये पहले यूज किया जाता था, अब यूज नहीं किए जाते हैं, ठीक है। तो और ये हमारे एक ट्रांसफार्मर है जो हाई वोल्टेज को, देखिए यहाँ पे तीन है और जो यहाँ पे आउटपुट एक दो तीन चार, चार आउटपुट होंगे, क्योंकि आउटपुट में न्यूट्रल विथ होगा। क्योंकि न्यूट्रल क्यों, क्योंकि क्या डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है। साइज से पता चल सकता है कि ये हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने का काम कर रहा है, और ये लो मतलब जो हमारा लोड है वो कम है, इसलिए इसकी साइज छोटी है। जितना ज़्यादा लोड होगा ट्रांसफार्मर उतना ही बड़ा होगा। देखिए अगर यहाँ पे वायर कम है, नंबर ऑफ कंडक्टर की वैल्यू कम है, तो क्या होगा कि हमें काम करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी और कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। अगर नंबर ऑफ कंडक्टर बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो हमें बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, ठीक है, समय के अकॉर्डिंग। अब आते हैं insulation of sub station. Sub station की अगर इंसुलेशन की बात करें तो उसके ऊपर थोड़ा बात कर लेते हैं। स्टेबिलिटी एट वर्क जोन, ऐसा बनाना चाहिए हमें कि हम वहाँ पे काम कर सके। बाई चांस सब स्टेशन बहुत बड़े बड़े होते हैं, जैसे मान लो कि अपना ही एक मैप नक्शा मान लीजिए कि आप बहुत बड़ा सब स्टेशन होता है, क्योंकि उसका काम क्या होता है कि हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इक्विपमेंट यूज किए जाते हैं, तो सारे के सारे इक्विपमेंट सब स्टेशन के अंदर इंस्टॉल किए जाते हैं। तो अपने आप में ही सब स्टेशन एक बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है। तो पहला क्या है कि ऐसा होना चाहिए जहाँ कि हम काम कर सकें। Prepare the sub station site, और साइट को प्रिपेयर करना होता है, मतलब तैयार करना होता है। अगर आप कहीं काम करने जा रहे हो या सब स्टेशन कहीं बना रहे हो तो ऐसी जगह बनाओगे जहाँ पे आप काम कर सकते हो, काम करने लायक हो एरिया। अब ये नहीं ना कि बगल में पानी हो, समुद्र हो, समुद्र पानी बार बार सब स्टेशन के अंदर घुस जाए, तो ऐसी जगह भी आपको सब स्टेशन तैयार नहीं करना है, या नाले के बगल में भी तैयार नहीं करना है, ऐसी जगह तैयार करना है जहाँ पे आप प्रॉपर ही काम कर सको।
इससे kept and lay lay of foundation, ठीक है। और जो ट्रांसफार्मर रखते हैं उसके लिए अलग अलग फाउंडेशन बनता है, अलग अलग तरीके से बनता है, लोड के हिसाब से, ट्रांसफार्मर के वेट के हिसाब से। तो उन सब चीज़ों को बनाना भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उनके ऊपर तो काम करना है आपको। Install the grounding grid, ground के ऊपर जो ग्रिड होता है उसे इंस्टॉल किया जाता है, जो खंभे होते हैं, ठीक है, अलग अलग तरीके के अलग अलग यूज किए जाते हैं। Build the common command building, ठीक है, बिल्ड द कमांड बिल्डिंग. अब देखिए जो इंस्टॉलेशन ऑफ सब स्टेशन होता है ये भी दो टाइप का होता है, एक इंडोर एक आउटडोर। तो वही इनमें बता रखा है कि इंडोर का अगर यूज करो तो आउटडोर का यूज करो तो क्या होता है क्या नहीं होता है, ये हमने पिछले थर्ड सेम में पढ़ रखा है, ठीक है। Indoor sub station outdoor sub station के बारे में तो ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है backfill the foundation and sub station yard. Backfill का मतलब होता है जो जो उसके और जो सब स्टेशन के जो सराउंडिंग है वहाँ किस तरीके का प्रोटेक्शन प्रोवाइड करोगे कि कोई जानवर ना घुसे उसके अंदर या कोई अनहोनी ना हो जाए, ठीक है। Assemble the steel structure, assemble the steel structure, क्योंकि अब देखो स्टील स्ट्रक्चर क्या है कि अगर आप किसी चीज़ को इंस्टॉल कर रहे हो तो किस तरीके का बेस बनाओगे, और अगर स्टील का बनाओगे तो कितना कॉस्टली पड़ेगा, क्या क्या रहेगा, काम कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, या जो जीना यूज किया जाएगा, क्योंकि Transmission & Distribution लंबे पोल्स होते हैं, टावर्स होते हैं, उनके ऊपर चढ़ने के लिए क्या विशेषता रहेंगी वो सब देखना पड़ता है। Installation and electrical equipment, install the electrical equipment, और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को सेट करने के बाद क्या हम उस पर वर्क कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, कहीं ज़्यादा टावर की हाइट तो नहीं है, इन सब चीज़ों पे फोकस करना होता है हमें। तो बेसिक आप अपने नियर में सब स्टेशन जाइए या जो बिजली ऑफिस है वहाँ जाइए, वहाँ जाके देखिए कि कैसे सब स्टेशन यूज किया जाता है, क्योंकि थ्योरी से आप ओनली, हम्म, सीख सकते हो, मतलब समझ सकते हो। प्रैक्टिकली अगर आप उसे देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे। तो आप अपने नियर के जितने भी, जैसे कि आपके जो नियर में पड़ता है सब स्टेशन, वहाँ पे जाके देख लो, ठीक है। प्रैक्टिकली देखने का ज़्यादा फ़ायदा है थ्योरी से, क्योंकि थ्योरी भी इंपॉर्टेंट है, थ्योरी से तो समझोगे, लेकिन फिर भी मैं कहूँ एक बार प्रैक्टिकली कर लेना, ठीक है। आज लास्ट टाइम आ रही है, ठीक है। Installation of motor and generator, देखिए इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। Installation of motor and generator, देखिए मोटर क्या करता है पहले इसके बारे में बता देते हैं। मोटर करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम होता है मोटर का, ठीक है। और जनरेटर का क्या काम होता है, जनरेटर का होता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम होता है जनरेटर का। तो इन दोनों में ज़्यादा कुछ नहीं है, बोथ आर सेम, दोनों सेम है, मैक्सिमम सेम है, मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन दोनों के जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो भी लगभग सेम ही है, बस काम दोनों के अलग अलग है। ये क्या करता है, ये करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, जबकि जनरेटर करता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट। आपकी जैसे रिक्वायरमेंट होगी वैसे आप इंस्टॉलेटिंग करोगे।
ठीक है, मोटर को इंस्टॉल करते समय कई चीज़ों के कई चीज़ों पे फोकस करिए। पहला क्या है कि इंसुलेशन और जो आपने केबल यूज किया है क्या वो कैपेबल है नहीं है, और केबल का रेजिस्टेंस क्या के, केबल का उतना रेजिस्टेंस है, केबल का जो इंसुलेशन है उसका रेजिस्टेंस है कि उस मोटर के टेम्परेचर को सहन कर ले, क्या टेम्परेचर के ऊपर इफेक्ट आ रही है। बहुत कुछ देखोगे तो हम दूसरी वीडियो में बात करेंगे और इस पर मैंने पहले वीडियो बनाई है उन्हें भी थोड़ा देख लेना। तो मोटर और जनरेटर नॉर्मली अगर आपकी मोटर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप मोटर इंस्टॉल करोगे, जनरेटर के रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट के हिसाब से जनरेटर को इंस्टॉल करोगे। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन एक एक पॉइंट ना बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं तो यही कहूँ कि आप अपने घर से थोड़ा बाहर निकलो, ठीक है, बाहर नहीं निकल सकते तो छत पे जाइए, कहीं नियर में देखिए आपके जो डिस्ट्रीब्यूशन, क्योंकि आपके घर में भी मीटर लगा होगा, आपके घर में मीटर लगा है इसका मतलब डिस्ट्रीब्यूशन लाइन और Transmission लाइन वहाँ यूज किया गया है, तो उन लाइनों को एक बार गौर से देखिए किस तरीके के इंसुलेटर लगे पड़े हैं, क्या साइज पे लगे पड़े हैं, क्या पर्टिकुलर साइज लगा है, कि जो कंडक्टर साइज होगा कितना हो सकता है और कंडक्टर किस लिए यूज किया गया है उसमें और कौन सा कंडक्टर यूज किया गया है। तो इन क्वेश्चन को अपने माइंड में जनरेट करने की कोशिश कीजिए, जब भी जनरेट होने लग जाएंगे तो आपको इसका आंसर भी मिलने लग जाएगा, ठीक है। Then thank you for watching this video and please like and subscribe and support us.